हेलो दोस्तों, मैं Aditya, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में, जहां आज हम आपको बताएंगे कि आप सैमसंग का फ़ोन का insurance claim kaise कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको शो हो रहा है कि सैमसंग का ये फ़ोन है ए बाईस। आप किसी कोई सा भी सैमसंग का फ़ोन अगर आपने उस फ़ोन में इंश्योरेंस ले रखा है तो आप insurance claim कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सामने में कि माई इंश्योरेंस का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है। इन्होंने मेरे कस्टमर का फ़ोन है, इन्होंने लोन पे फ़ोन रखा था और साथ ही इंश्योरेंस भी करवाया था। तो चलिए आज हम लोग इंश्योरेंस का क्लेम का प्रोसेस जानते हैं। दोस्तों आप क्लेम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तरीका तो जो यहाँ पे सामने शो हो रहा है इस फ़ोन में, अगर आपका टच काम कर रहा है फ़ोन का तो आप सामने इस क्लेम बटन पे क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। जैसा कि हम इस क्लेम बटन पे क्लिक किए और ये एक पेज खुल रहा है। सेकेंड ऑप्शन भी हम आपको बताएं कि आप कैसे क्लेम कर सकते हैं। और यहाँ पे बुक एंड रिपेयर होगा ऑप्शन सामने में शो कर दिया। बुक एंड रिपेयर पे आपको क्लिक करना है और अपना फ़ोन का यहाँ पे मॉडल अपने आप आ जाएगा, आपको वो भी सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप वेट करें, उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके इस कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वापस से कंटिन्यू पे क्लिक करना है और आपका ऊपर में आ भी गया एक्सीडेंटल एम एस। तो दोस्तों अगर आप वापस से इसे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको एक पेज खुलेगा पेमेंट का। अगर वहाँ से आप पेमेंट कर देंगे तो आपका प्रोसेस हो जाएगा। तो चलिए आप सेकंड मेथड की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड मेथड का यूज़ आप लोग तभी करें जब आपका फ़ोन काम नहीं कर रहा है। तो चलिए इसके लिए एक लिंक को आपको खोलना पड़ेगा जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग उस लिंक पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको me dot servify dot in slash log in पे आपको चले जाना है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। दोस्तों याद रहे, आपने फाइनेंस करते टाइम जो सबसे पहला फ़ोन नंबर दिया होगा, सबसे पहला वही नंबर आप यहाँ पे दें। अगर आप अलग नंबर देंगे तो आपका ये इंश्योरेंस फेच नहीं करेगा, आपका इंश्योरेंस नहीं बताएगा फ़ोन के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वो नंबर डालने के बाद, मेरे कस्टमर का फ़ोन का नंबर डालने के बाद यहाँ पे एक ओ टी पी आया है उस नंबर पे। ओ टी पी यहाँ पे इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे वेरीफाई बटन पे क्लिक करना है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे वेरीफाई है। ये वेरीफाई होते ही आपका इंश्योरेंस आपको बता देगा इस फ़ोन में है कि नहीं। अगर आपका ये इंश्योरेंस नहीं है या फिर अगर आप नंबर नहीं जानते तो आप कस्टमर केयर में कॉल करके नंबर पता कर सकते हैं कि मेरा कौन सा सबसे पहला रजिस्टर्ड नंबर था। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिख रहा है। सबसे पहला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है बुक और रिपेयर पे। बुक और रिपेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों ए बाईस फाइव जी आपका मॉडल का नाम आ गया। तो जो भी आपका फ़ोन रहेगा उस मॉडल का नाम आ जाएगा। ये बिल्कुल सेम प्रोसेस है जैसे हम आपको पहले बता रहे थे फुटे हुए फ़ोन के साथ क्लेम कर क्लेम वहाँ पे किए थे, सेम वही पेज खुला था और यहाँ पर भी सेम यही पेज खुलेगा। यहाँ पे आपको नॉर्मल रिपेयर नहीं, claim under Samsung care plus आपको क्लेम करना है। तो ये आपको क्लेम बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फ़ी दिख रहा है सेवन नाइन्टी नाइन का, आपको ये पे करना है। हर एक हर एक फ़ोन में डिफरेंट रहता है। अगर आपका इस ये बाईस हज़ार का फ़ोन है इसलिए इतना महंगा है, अगर कम दाम का रहता चौदह हज़ार का तो ये फोर नाइन्टी नाइन के आसपास रहता।
फिर आपको यहाँ पे डेट सेलेक्ट करना है कि आपका किस तारीख को ये फ़ोन फूटा था। तो आप कोई सा भी डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है कि आपको जेन्युइन ही डालना है। आप कोई सा भी डेट सेलेक्ट करें और कहाँ पे फूटा था आप ये भी सिलेक्ट करें और आपके फ़ोन में क्या क्या ख़राब है आपको ये भी सिलेक्ट करना है। अगर आपका फ़ोन में पानी चला गया है तो आपको लिक्विड डैमेज डालना है। अगर आपका फ़ोन आगे से भी फूटा है और पीछे से भी फूटा है तो आपको फिजिकल में डालना है। और अगर अगर आपका सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन ही फूटा है तो आप यहाँ पे स्क्रीन बटन को ही प्रेस करें। तो मेरा तो इस फ़ोन में सिर्फ स्क्रीन ही फूटा हुआ है तो हम सिर्फ स्क्रीन बदलवाएंगे, बाकी सब मेरा ठीक है। और आपको डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ कहानी बना के डालना होगा कि आपका ये कैसे फूटा, ठीक है। ये आपको कोई वेरीफाई नहीं करेगा कहानी, लेकिन आप यहाँ पे हंड्रेड कैरेक्टर का कुछ भी डाल सकते हैं, जैसा कि हम यहाँ पे डाल रहे हैं screen broken due to bike accident, please repair my phone as soon as possible. यहाँ पे आपको हंड्रेड कैरेक्टर्स का, हंड्रेड वर्ड्स का कुछ ना कुछ आपको यहाँ पे डालना ही है। और अगर आपका फ़ोन में अगर पीछे का भी फुटा हुआ है तो आप यहाँ पे ये भी यहाँ पे शो कर दें कि मेरा बैक साइड भी डैमेज है, स्क्रीन भी डैमेज है, कैमरा भी डैमेज है। तो आप जो जो यहाँ पे शो करेंगे वो वो पार्ट यहाँ पे वो चेंज कर देगा। दोस्तों आप सिर्फ एक साल में एक ही बार insurance claim ले सकते हैं सैमसंग वाले फ़ोन का, और इसको रिन्यूअल नहीं करा सकते हैं। तो आप ये बात ध्यान में रखें कि अगर आपका फ़ोन एक साल के अंदर बहुत ज़्यादा डैमेज हो गया है तो ही आप क्लेम करवाएं, या फिर और फुटने दें, या फिर और उस फ़ोन को फोड़ लीजिए, वो बेटर रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हंड्रेड कैरेक्टर करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे एरिया आपको डालना है, आपका एरिया का जो पिन कोड होता है वो डालना है। तो फ़िलहाल हम लोग अपने एरिया का पिन कोड डाल लेते हैं, आप अपने यहाँ का एरिया का पिन कोड डाल लीजिएगा। फिर आपको इस कंटिन्यू पे क्लिक करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे। उसके बाद आपको नियरेस्ट सर्विस सेंटर का लिस्ट आ जाएगा। दोस्तों अगर आपका उस नाम में नहीं आता है तो दोस्तों आपको चिंता करने की कोई बात नहीं, आप किसी भी सर्विस सेंटर को वहाँ पे क्लिक कर दें, जैसा कि हम किए थे बत्तीस किलोमीटर बता रहा था, कोई सा भी सर्विस सेंटर को आप वहाँ पे क्लिक कर दें और आप किसी भी सर्विस सेंटर में जा सकते हैं सैमसंग का ही। तो यहाँ से हम सबसे नज़दीक वाले सर्विस सेंटर पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे एक आपको डेट आएगा कि आप किस डेट में जाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे जब आप जब आपका अपॉइंटमेंट रहे, जब आप फ्री हों, आप उस डेट का अपॉइंटमेंट ले लें। तो यहाँ पे छब्बीस अगस्त दिख रहा है, जो कि छब्बीस अगस्त में सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन खाली है, चार बजे से लेकर, क्योंकि यहाँ पे टाइम भी ज़्यादा हो गया, साढ़े तीन बज रहा है अभी मेरे पास। तो हम यहाँ पे नेक्स्ट डे का सिलेक्ट करके अपना टाइम पीरियड सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको जो मेरा ईमेल आईडी है, कंफर्म ईमेल आईडी जो मेरे कस्टमर का, वो हम यहाँ पे कंफर्म कर लेंगे। और यहाँ पे एक अल्टर अल्टरनेट नंबर आपको डालना है, यानी फ़ोन बनने के बाद ये कॉल उस पर जाएगा कि आपका फ़ोन बन के रेडी है, आप पिकअप कर लें। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक अल्टरनेट नंबर डालना है जो कि ऑप्शनल, आप डाल भी सकते हैं नहीं भी डाल सकते हैं। तो इसको हम लोग ब्लैंक ही छोड़ देते हैं।
और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपको दोस्तों यहाँ पे सारा आ जाएगा और आपको आप पेमेंट करना है। यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा आपको दोस्तों, जो मैंने आपको बताया था शुरुआत में ही। इस फ़ोन में सेवन नाइन्टी नाइन लग रहा है, आपका हर एक फ़ोन में अलग अलग लगेगा। तो यहाँ पे आप यूपीआई कार्ड जिससे आप चाहें आप कर सकते हैं यूपीआई पेमेंट। फ़िलहाल हम अपने फ़ोन पे से करेंगे और मेरे फ़ोन पे अपने आप मेरा ये खुल जाएगा अगर आप फ़ोन पे पे क्लिक करेंगे तो। तो दोस्तों यहाँ पे सिक्योरिटी रीज़न की वजह से ये स्क्रीन ब्लैंक हो जा रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़ोन पे का सेवन नाइन्टी नाइन का आ गया और यूपीआई पिन डालने के बाद मेरा पेमेंट यहाँ से हो गया और ये पेज पे अपने आप ये रीडायरेक्ट हो जाएगा पेमेंट होने के बाद। तो पेमेंट यहाँ पे सफलतापूर्वक हो गया है, मेरे अकाउंट से भी कट गया है। अब देखते हैं उस पेज में, तो उस पेज में ये यहाँ पे रिफ़्रेश ले रहा है और ये रिफ़्रेश लेने के बाद तुरंत ही मुझे बता देगा कि मेरा आईडी क्या है, रिक्वेस्ट आईडी। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे रिक्वेस्ट रेज्ड मिल गया है और रेफरेंस आईडी भी मिल गया है। आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं और आपको अपने नियरेस्ट सर्विस सेंटर में जाना है। कोई सा भी आप सर्विस सेंटर में जा सकते हैं सैमसंग का ही, और उसको बताना है कि मेरा फ़ोन इंश्योरेंस में था और मेरा क्लेम हमने कर लिया है, क्योंकि वो सर्विस सेंटर आपको क्लेम करके नहीं देगा। मैंने क्लेम करवा लिया है, आप उसे बताइए और आप वही नंबर दें जो आप सबसे पहले, या आप जिस नंबर से आप insurance claim किए हैं आप उसको वही नंबर बताइएगा, तभी वो जाके इंश्योरेंस का डिटेल निकाल पाएगा। आप जैसे ही उस नंबर पे बताएंगे आपसे कुछ भी लिया नहीं जाएगा और आपका फ़ोन रिसीव कर लिया जाएगा और वो आपको डेट बता देगा कि अब सर इस डेट में आए और अपना फ़ोन ले जाएं, या फिर आपको वो कॉल कर लेगा फ़ोन जैसे ही बनने के बाद। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।